नमस्कार, सन 1907 अर्थात सन 1857 की पचासवी वर्ष गांट ब्रिटेन में बहुत धूमधाम से मनाई गई इसे विजय दिवस बताते हुए समाचार पत्रों ने विशेशांक निकाले ब्रिटिस शोर्य का जमकर्म खान और इस स्वतंत्रता संग्राम को कुछ राजाओं का गदर बताते हुए रानी लक्ष्वीवाई नाना साब पेश्वा जैसे श्रेष्ठ भारतियों को हत्यारा और उत्पाती बताया गया स्वाभाविखी इस परिद्रश्य को देखकर भारतिय देश भक्तों की आत्मा कलप गई प्रख्यात विद्वान देश भक्त श्याम जी क्रश्ट वर्मा के इंडिया हाउस में रहकर इंग्लेंड में बकालत पड़ रहे नोजवान विनायक दामोदर सावर करने 1857 की वास्त विक्ता सामने लाने की योजना बनाई उन्होंने इंडिया हाउस के मेनेजर मुखर जी की अंग्रेज पतनी की मदद से वहां की लाइबरेरी में प्रभेश पा लिया और फिर अंग्रेजों की नाक के नीचे अंग्रेजों के ही गोपनिय दस्तावेजों का सूक्ष माध्यन कर उन्होंने एक पुस्तक लिखी 1857 का स्वातंत्र समर और कमाल देखिए कि 1857 का वास्तविक इतिहास वरणित करने वाली इस पुस्तक ने स्वयम इतिहास रश दिया यह विश्व की इकलोती ऐसी पुस्तक बन गई जिस पर प्रकाशन के पूर्व ही प्रतिवंद लगा दिया गया यह केवल इसके नाम की देशत थी अंग्रेज जिसे गदर या विद्रोव बताते आ रहे थे उसे सुतंत्रता संग्राम बताना आखिर उन लोगों को कैसे सहन होता भले ही हमारे प्रतम प्रधान मंत्री चाचा नहरू भी इसे ही क्यों नेता जी सुभास के संग्राम को भी गदर ही बोलते आये हों आईए हम तो अपने इस प्रामानिक सुतंत्रता संग्राम का पुन्य स्मरन करें इसे जाने 1848 में डल होजी भारत आया सुभाव से जिद्धी दुस्साहसी राजनितिग्य जिसका एक मात रुद्देश था भारत की धन संपदा को लूटना उसका पहला निशाना बना पंजाब 1849 में महाराज रणजीत सिंग के परलोग गमन के बाद से ही पंजाब अंग्रेजों की आँख की किरकिरी बना हुआ था उत्रा धिकारियों के लगातार सत्ता संगर्ष के बाद भी पंजाब पर काविज होना अंग्रेजों के लिए इतना आसान न था महाराजा रणजीत सिंग की मरत्यू के मातर एक वर्ष बाद ही उनके उत्तरा धिकारी पुत्र खडग सिंग की मरत्यू हो गई उसके बाद अगले साशक बने नौनिहाल सिंग किन्तु वहवी सिग्र ही काल के गाल में समा गए अब शेर सिंग अद्धी पर बैठे लेकिन सन 1843 में उनकी भी हत्या कर दी गई अन्तते राजमाता जिंदन के संरक्षन में महाराजा रणजीत सिंग के अल्प वयस्क पुत्र दिलीप सिंग का राज्या रोहन किया गया ततकालीन अंग्रेजी सेना नायक मेजर ब्राट फुट की नीतियों के चलते सिख सेनापती लाल सिंग तथा तेजा सिंग के नेत्रत्यों में अंग्रेजों के विरुद्ध सिखों का प्रथम संगर्ष प्रारम हुआ इस युद्ध में चार लडाईयां फिरोष शामुद्ध की बद्रोवाल और अली बाल में लड़ी गई जिनमें कोई भी निरने नहीं हो सका पांच वी एवा मंतिम लडाई बीस फरवरी 1846 को सब्राओं में हुई जिसमें अंग्रेजी सेना ने लाहोर पर अधिकार कर लिय और 9 मार्च 1846 इसबी को अंग्रेजों एवं सिक्षों के बद्य लाहोर की संदी हुई इस संदी के पर राम सरूप सतलु जुनदी की दक्षण दिशा के सभी प्रदेशों पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया अंग्रेजों ने शिक्षों से हर जाने के रूप में डेड़ करोड रुपया मांगा जिन में से 50 लाख रुपे शिक्षों ने अपने कोश्ट से दिये तथा 6 रकम के बदले कश्मीर एवं पंजाब के कुछ प्रांत अंग्रेजों को सौप दिये अंग्रेजों ने 50 लाख रुपे लेकर गुलाब सिंग को कश्मीर बेच दिया कश्मीर का गुलाब सिंग को बेचा जाना शिक्षों को रास नहीं आया फलते लाल सिंग के नित्रत्व में शिक्षों ने पुने विद्रोग कर दिया अंग्रेजों ने सिखों को पुने पराजित कर दिया तता 16 दिशंबर 1846 इसबी को दिलीप सिंग से भैरोवाल की संदी हुई जिसके परिणाम सुरूप दिलीप सिंग के वयस्क होने तक ब्रिटिस सेना का लाहौर में प्रबास निश्चित कर दिया गया लाहौर का प्रसासन आठ सिख सर्दारों की एक परिशद को सौप कर महरानी जिन्दन को 48,000 रुपे की पेंशन पर शेख पुरा भेज दिया गया लेकिन जुजहारू सिख कौम क्या इतनी आसानी से पराज़े श्वीकार कर सकती थी डल हो जी की सामराज जवादी नीतियों ने आग में घी का काम किया जैसे ही अंग्रेजों ने मुल्तान के गवर्णर को अपदस्त किया जन्ता ने विद्रोह कर दिया और द्वती आंगल सिख युद्ध प्रारंब हो गया बाइस नवंबर 1848 सिबी को लड़ा गया रामनगर का युद्ध तीन जनवरी 1849 को लड़ा गया चिलियाँ वाला का युद्ध अनरनीत ही समाप्त हुआ किन्तु 13 फरवरी 1849 सिबी को लड़े गए गुजरात के युद्ध में अंग्रेजों ने सिख सेना को पराजित कर दिया इतिहास में इसे तोपों के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है उसके बाद 30 मार्च 1849 को लाड़ डलहोजी ने पंजाब को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया महराज दिलीप सिंग को 5 लाख रुपे की वार्शिक पैंसन देकर रानी जिंदन के साथ इंगलेंड भेज दिया गया तथा दिलीप सिंग से वैक कोही नूर हीरा चीन कर शाही ब्रिटिस राज मुकुट में लगाने हेतु भेज दिया जो कभी महराज रंजीत सिंग के मुकुट की शोभा बढ़ाता था ये तो डलहोजी द्वारा की गई लूट की शुरुआत थी पंजाब के बाद उसका अगला निशाना बना महराश्टर का सतारा सन 1849 में चत्रपती प्रताप सिंग को शड़ेंद्र पूर्वग हटा कर अप्पा जी को सतारा महराज का दर्ज़ा अंग्रेजों ने दिया किन्तु जैसे ही अप्रेल 1848 में अप्पा जी का स्वर्गवास हुआ उनके दत्तक पुत्र को माननेता न देते हुए सतारा को डलहोजी ने अधिगरहित कर लिया वैसतारा जिसकी गद्धी परसन 1674 में गागा भट्ट द्वारा अभिशिक्त होकर सुयंप्चवाजी महराज विराजमान हुए थे जिसके सामने संताजी घनाजी निराजी बाजी जैसे शूरमा भी जुकते थे उस पर डलहोजी जैसा एक अंग्रेज नुमाइंदा कारिंदा कबजा जमा बैठा रंगो बापूजी सन्याई की शिकायद लेकर जिस समय लंदन में लीडन हाल स्ट्रीट की सीड़ियां चड़ उतर रहे थे उस समय डलहोजी नागपूर को भी अपने अधिकार में लेने का शड्यंत्र रच रहा था विदर्ब का यह राज जी अंग्रेजों के अधीन नहीं था उस से अंग्रेजों के मेत्री पूर्ण और बराबरी के संबंद थे लेकिन यह दोस्ती ही उनके शर्वनास का कारण बनी नागपूर की गद्दी पर विराजमान रागोजी भौसले मात्र 47 वर्ष की आयू में स्वर्ग सिधार गए लेकिन बजाए रागोजी की पत्नी या उनके द्वारा दत्तक लिए गए पुत्र को नागपूर का शाशक स्विकार करने के डलहोजी ने 76,432 वर्ग मील का यविस्तीर्ण प्रदेश हडप लिया राज परिवार की कीमती बस्तुएं हाथी घोड़े ही नहीं तो विलखती राणियों के वस्त्रा भूशन भी बाजार में कोडियों के मोल नीलाम की गए महारानी अन्पूर्णा भाई जीवन की अंतिम सांसे ले रही थी और उनका शेयनकक्ष खोदा जा रहा था अन्पूर्णा भाई अपमान की आग में जुलस्ते हुए शरीर त्याग गई लेकिन एक अन्य कुल कलंकनी रानी बांका भाई अंग्रेजों की पिठ्थू बनकर उनकी चाटुकार बनने में गौरव की अनभूती कर रही थी बाद में 1857 में भी उनकी यही देश द्रोही नीती जारी रही अंग्रेजों की चाटुकारता में अपने कुल के गौरव को भुलाने वाली बांका भाई अकेली नहीं थी हैरत होती है जानकर कि पेश्वाओं की महान परंपराओं में से भी एक ऐशे महासय उत्पन हुए जिनोंने 1818 में अपना महान सामराज आठ लाख रुपे वार्शिक की पेंशन में अंग्रेजों के हातों गिर्वी रख दिया इतना ही नहीं तो इस पेंशन में से बचाए हुए रुपियों में से भी जब भी अंग्रेजों को जुरुत पड़ी मुक्तहस्त से उनकी आर्थिक मदद की नाम जानकर तो और भी शर्म महसूस होती है इनका नाम था बाजी राव कहां वह वहान बाजी राव जिनोंने मरा को अंग्रेजों के हातों में सौप दिया अफगानिस्तान की लडाई में जब अंग्रेजों को जुरुत पड़ी इस वाजी राव ने उन्हें पांच लाख रुपयों की मदद पहुचाई इतना ही नहीं तो बाद में जब पंजाब में शिक्खों से अंग्रेजों की लड आता है तू भेजे इस वाजी राव के पास अपना शनिवार बढ़ा बचाने के लिए सेना नहीं थी किन्तु पंजाब अंग्रेजों के हाथ में पहुंचाने के लिए सेना थी दुरभाग्य देश का लेकिन अंग्रेज ठेरे तोता चश्म वे कहां किसी का एहसान मानने व कि बहाना वही पुराना था बाजी राव के दत्तक पुत्र पेशवा नाना साहब को पैंसन पाने का कुई अधिकार नहीं है नाना साब ने लिखा भी हमारे विख्याद राजवंश से आपका यह क्रपन व्यवहार पूरी तरह से अन्याय पूर्ण है हमारा विस्त्रत के बदले आठ लाख रुपए प्रतिवर्श देंगे अगर यह पैंसा निस्थाई नहीं है तो राज्य पर आपका अधिकार कैसे और क्यूं रहना चाहिए दत्तक की आड में खेले गए लूट के खेल में जहासी भी कैसे निवसाना बना यह तो सर्व गया थे लेकिन डलहोजी की लूट नीती की इंतहा तो हुई अबद के मामले में ना तो वहाँ बारिस की कोई समस्या थी ना ही नवाब बाजिद अली शाह ने अंग्रेजों से कोई आक्रामा किया शत्रुता पूर्ण व्यभार किया था उल्टे हर कठिन समय पर नवाब ने अंग्रेजों की मदद ही की थी जब जरूरत हुई तब अंग्रेजों को उसने पैसा भी दिया और खाने के लिए अनाज भी मोहिया करवाया फिर भी अंग्रेजों ने उससे नहीं बक्सा डलहोजी ने अवद पर कपजा करने के लिए जो आरोप मढ़े उन्हें जानकर हसी भी आती है और गुसा भी, हद दर्जे की थी इन फिरंगी लुटेरों की बेशर्मी, सचाई यह है कि अब राज्य की जमीन बेहद उपजाओ और उसके कारण लोग बेहद धनी थे, और यही उनका सबसे बड़ा अपराद था, दलहौजी के प्रशासन और नीती का वरणन करते हुए, आर्नार्ड ने लिखा है, कि नवाब अपने राज्य में सुधार नहीं कर रहा था, इसा मसीही भी सुधारता को देख कर नत्मस तक हो गए होंगे, आवद वासियों के तन पर सुतंत्रता का जो अमूल लिवस्त्र था, उसे भी इस बहाने छीन लिया गया, लेकिन अंग्रेजी हुकूमत के अंतरगत भूक से विलकते भारत बासियों का दर्ध, उन दिनों कौन सुन रहा था, नबाब का दूसरा अपराद बताया गया, कि वह अपनी दासियों को जरी की साड़ियां भेंट करता था, उसने आतिस वाजी का जल्सा किया, एक दिन उसने सुबह दबाई पी और शाही बेगम बताज बेगम से भोजन का आग्रे किया, है ना भेंकरतम अपराद, लेकिन नबाब के सबसे बड़े अपराद का वर्णन तो अभी बाकी है, उसने अपने सामने कुछ घोडियों पर घोड़े छुडवाए, शायद अंग्रे सरकार को उन घोडियों की पवित्रता भंग होने पर बहुत दया आई, और उसे देखने वाले नबाब को राज्य चुत कर दिया गया, अंग्रेजों ने नबाब बाज़े दली शाह को तो कलकत्ता के किले में बंद कर दिया, किन्तु सवाल यह है, कि अंग्रेजों की अनुसार उसकी जो प्रजा नबाब से नाखुश थी, उसने सम्शीर क्यों तानी, जबाब एक ही है, और वै यह, कि लुटोरे डल होजी की हडप नीती ने समूचे हिंदुस्तान को सुलगा दिया था, यह केवल चंद राज्य चुत राजाओं का संगर्श नहीं था, आम भारत वासी द्वारा लड़ा गया स्वाधीन ता संग्राम था, आज का यह एपिसोड तो प्रस्तावना भर है, अगले अंकों में आप सुनेंगे नाना सहाब पेशवा, महरानी, लक्ष्मी बाई, तात्या टोपे, अजी मुल्ला खान, वा अन्य अनेक क्रांती वीरों की लौम हर्शक गाथाएं, साथ ही तत्कालीन, इस्थिती,